हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी। स्वागत है आपका Unacademy पर और Unacademy के चैनल MPPSC VYAPAM पर। मैं Amit Shukla आप सभी के सामने उपस्थित हूँ। <clears throat> फटाफट कमेंट करके आ जाइए भाई साहब। जय महाकाल। <clears throat> ठीक है, करते हैं शुरुआत अपन। तो देखो, जनरेशन ऑफ computer खत्म, ठीक, शॉर्टकट कीज खत्म, फंक्शन कीज खत्म, ठीक। तो आज मैं आपको input devices के बारे में थोड़ा सा बता देता हूं कि इनपुट डिवाइस को आपको करना कैसे है प्रीलिम्स के लिए और मेंस के लिए कैसे करना है। तो वो मैं आपको थोड़ा सा तरीका बता देता हूं, क्योंकि आपको हर चीज इसमें याद नहीं करना है, क्योंकि ये एज ऑब्वियस है कि आपको ये यूं ही याद रहते हैं, है ना। ये क्या रहते हैं, यूं ही याद रहते हैं कि कहां पर इनपुट डिवाइस कौन सा है, कैसा है, उसकी आप डेफिनेशन भी खुद से लिख सकते हो, सब कुछ आप खुद से ही कर सकते हो। इसीलिए बहुत ऑब्वियस सी बात है कि इसको हमको ज्यादा नहीं देखना है, बट मैं आपको एक थोरोली इस पर यहाँ पर ब्रीफ में बता देता हूँ क्या इनपुट devices में क्या याद करना है, कैसे याद करना है। तो आज हम इनपुट डिवाइस को अभी ही निपटा के खत्म कर लेंगे और कल की क्लास में आउटपुट डिवाइस देख लेंगे, और आउटपुट डिवाइस में भी ज़्यादा देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और इसमें फिर हम तीन चार दिन MCQs कर लेंगे, जिससे आपका क्या हो, काम आसान हो जाए input device, generation of computer इन सब पर। बस इतनी सी बात है कि वो तीन चार MCQs करने से पहले आपका input device, shortcut keys, generation of computer जो मैं रोज टारगेट दे रहा हूं उस हिसाब से आपका रिवीजन हो जाएगा, तो आपको MCQs देने में भी अच्छा लगेगा। तो शॉर्टकट कीज जैसे मैं आपको बोलते जा रहा हूं करते जाना। तो ये देखिए भाई साहब, यहां पर आपको क्या करना है, पहले बात तो आप ये समझ लो कि यहाँ पर बहुत सारी बैच कोर्सेज चल रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सब्सक्रिप्शन लेना है, अमित 93 लाइव लगाना है, बैच कोर्स का आप फायदा उठा सकते हो। ये फ्री मॉक टेस्ट है, आपको सभी को पता है, कोई टेंशन लेने की जरूरत ही नहीं है, ठीक है। आपको सभी एकदम सभी चीजें पता है। आज से यहाँ पर 10 बजे से है ना, टाइमिंग थोड़ी सी मैं साढ़े नौ बजे की जगह 10 बजे रख रहा हूं, और ये 10 बजे मैं क्या ले रहा हूं, यहां पर 10 बजे मेरी क्लासेस चालू हो जाएगी। फ्री क्लास है, स्पेशल क्लास है, ठीक। यहां पर हम मध्य प्रदेश में खेल चालू करेंगे जो सभी एग्जाम के लिए जरूरी है, ठीक। चलिए तो बात करते हैं आपको क्या करना है। यहां पर रेफरल कोड कौन सा लगाना है सबको मालूम होगा, अमित 93 लाइव का, ठीक। इस तरह से आप क्या ले सकते हो, सब्सक्रिप्शन ले सकते हो, ध्यान रखिएगा। चलिए बात कर लेते हैं इनपुट डिवाइस की। तो देखो इनपुट डिवाइस का मतलब आप सभी को पता होगा कि इनपुट डिवाइस होता क्या है, कैसी चीजें चलती है, क्या है क्या नहीं है, है ना। तो इनपुट डिवाइस जो है सिंपल सी बात है, अगर मैंने इसमें एक पेन ड्राइव लगाई है तो पेन ड्राइव को तो हम क्या बोल देंगे, पेरिफेरल डिवाइस बोल देंगे। पेरिफेरल डिवाइस क्या होता है हम देख लेंगे। तो अगर किसी भी चीज को मैं यूज करता हूं अलग रूप में लेके, जिससे हम डेटा को क्या कर सकते हैं, प्रोसेस कर सकते हैं, तो वो इनपुट डिवाइस होता है, सबको मालूम है। तो ये इसकी डेफिनेशन मुझे बताने की जरूरत नहीं है, अपन बढ़ जाते हैं आगे। जरा देख लो नॉर्मल सी क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, बाकी सब तो आपको पता ही होगा, है ना। Computer में अगर किसी भी डाटा को आपको क्या करना है, फीड करना है, ठीक है, या एंटर करना है, तो वो क्या कहलाता है, इनपुट कहलाता है। मतलब अगर आपने डाटा में कुछ भी डाला तो वो इनपुट कहलाता है, ठीक। और जब हम डाटा को computer द्वारा जो प्राप्त करते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, आउटपुट बोलते हैं। जैसे एक सिंपल सी बात मैं आपको बताता हूं, जब मैं आपको क्लास में पढ़ाता हूं, जैसे अभी मैं पढ़ा रहा हूं, तो मेरे पास यहां पर माइक लगा है, माइक्रोफोन है ये, है ना। ये किस तरह का डिवाइस है, ये इनपुट डिवाइस है, क्योंकि मैं यहां से डेटा दे रहा हूं, इंफॉर्मेशन आपके पास जा रही है प्रोसेस होके, तो ये कैसा डिवाइस हो गया, इनपुट डिवाइस। आपको जो आवाज आ रही है, है ना, बिल्कुल नहीं लिखना है, आपको जो आवाज आ रही है वो माइक्रोफोन से तो नहीं आ रही है, तो आपके पास तो रिजल्ट आ रहा है ना, आपके पास तो आउटपुट आ रहा है, और वो आउटपुट जो है वो आपको किससे मिल रहा है, स्पीकर से मिल रहा है। तो स्पीकर जो चीज आपको दे रहा है वो आउटपुट डिवाइस हो गया, मैं जो दे रहा हूं वो इनपुट डिवाइस हो गया। बात समझ में ही, सिंपल सी बात ये है। तो यहां पर देखने की ये डेफिनेशन की बिल्कुल जरूरत नहीं है। हाँ, मेंस में लिख सकते हो कि इनपुट डिवाइस एक्चुअल में होता क्या है, इसी में लिए मैंने आपको डेटा देके रख लिया है कि जब भी आपको मेंस के लिए पढ़ना हो तब हम पढ़ सकते हैं। लेकिन ये ऐसा टॉपिक है जिसको अभी प्री के लिए ही पढ़ो, क्योंकि इसको थोरोली आप एग्जाम के एक दिन पहले भी पढ़ोगे तो आंसर कर सकते हो, ठीक। तो यहां पर ये आपको बिल्कुल अभी देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी प्रीलिम्स के हिसाब से, ठीक है। यहां पर अगर हम बात करते हैं तो ये भी आपको मालूम होगा स्टोर्ड इंफॉर्मेशन, इनपुट और डाटा और डेटा और ये सभी, तो ये भी अपने को देखने की जरूरत नहीं है। बात करते हैं, अ, ये प्रोसेस आप जरूर समझ लो, क्योंकि ये वाला क्वेश्चन आ चुका है, है ना, ये वाली जो सेंटेंस है ये एक बार आ चुका है। क्या बोल रहा है ये, जब किसी भी प्रकार का डाटा computer में इनपुट किया जाता है, मतलब क्या है, जब computer को इनपुट दिया जाता है तो computer इस डेटा से संबंधित क्या करता है, रिजल्ट देता है, और उसको क्या कर देता है, आउटपुट पर कुछ एक्शन परफॉर्म करता है, जिसको हम क्या बोलते हैं, प्रोसेस बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन आपको एमसीक्यूज के रूप में समझ में आ जाएगा कि एक्चुअल में इसका मतलब क्या है। तो जब एमसीक्यूज हम पढ़ेंगे ना, इसका सार हमको वहां से मिल जाएगा, ठीक। तो ना हमको अभी प्री के लिए ये पेज देखना है, कुछ देखने की जरूरत ही नहीं है, ठीक। तो आप ऐसा भी कर सकते हो, कॉपी में लिख सकते हो कि पहला पेज नहीं देखना है पीडीएफ का, तो आपके लिए काम आसान हो गया। पेरिफेरल डिवाइस जरूर देखना है, सीधा का सीधा क्वेश्चन आ जाएगा प्रीलिम्स में ही कि पेरिफेरल डिवाइस एक्चुअल में होता क्या है। तो पेरिफेरल डिवाइस का मतलब समझ लो एक ऐसा डिवाइस जो एक computer को स्टार्ट करने के लिए जरूरी नहीं होता है। क्या अगर हम माउस नहीं लगाएंगे तो computer नहीं चलेगा? कीबोर्ड नहीं चलाएंगे लगाएंगे computer, पेन ड्राइव ये सभी नहीं चल, चलेगा ना, तो ये एसेंशियल नहीं है। तो ये भी एक नॉर्मल सी बात है, इसको भी ना देखो तो चलो, लेकिन ये वाला पॉइंट आप जरूर देखो, यही एकमात्र हमारे लिए पॉइंट है जो जरूरी है। और ये क्या बोल रहा है कि पेरिफेरल डिवाइस वैसे डिवाइस को कहा जाता है जो कि computer का पार्ट नहीं होता है, जिसको हम अलग से जोड़ते हैं। अब अलग से जो भी चीज जुड़ती है उसको हम क्या बोलते हैं, पेरिफेरल डिवाइस। जैसे भैया प्रिंटर हो गया, पेरिफेरल डिवाइस है, स्कैनर हो गया, पेरिफेरल डिवाइस है, माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, डिजिटाइजर हो गया, जो भी चीज आप अलग से जोड़ रहे हो वो कौन सा डिवाइस कहलाता है, पेरिफेरल डिवाइस कहलाता है। ये अत्यंत महत्वपूर्ण चीज है। सिंपल सा क्वेश्चन आएगा लेकिन बच्चे हो जाते हैं कंफ्यूज। तो एक ऐसा डिवाइस जो अलग से जोड़े उसको हम क्या बोलते हैं, पेरिफेरल डिवाइस बोलते हैं। क्लियर है बात? ना आपको ये देखने की जरूरत, ना आपको ये देखने की जरूरत, ना इसे ये देखने की जरूरत, ठीक। वह डिवाइस जिसके द्वारा हम निर्देशों और डाटा को computer तक पहुंचाते हैं उसे इनपुट डिवाइस बोल देते हैं। तीन नंबर में अगर आता है तो ये वाली लाइन लिख दो, क्योंकि इससे ज्यादा तो आप लिख ही नहीं पाओगे, है ना। तीन नंबर में सीमाई कितनी है, दस शब्द की है। तो ये वाला जो लाइन है इनपुट डिवाइस के लिए सबसे बेहतरीन लाइन है कि वह डिवाइस जिसके द्वारा हम निर्देशों और डाटा को computer तक पहुंचाते हैं क्या कहलाता है, इनपुट डिवाइस। सिंपल सी बात। और पेरिफेरल डिवाइस के लिए तो प्रीलिम्स के लिए ना पहला पेज जरूरी है ना अभी ये पेज जरूरी है, ये मात्र खत्म हो गया, पेरिफेरल डिवाइस हम देख के आई चुके हैं। बात करते हैं लिस्ट ऑफ इनपुट डिवाइस। ये सबसे इंपॉर्टेंट पेज रहने वाला है आपके लिए, है ना, सबसे इंपॉर्टेंट पेज। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन तो मात्र यही आता है ना, लगभग लगभग क्या आता है कि भाई साहब इनमें से कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। अब इनको याद करने की जरूरत नहीं, लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर दो भैया, है ना, इनको याद करने की जरूरत थोड़ी है, खुद कॉमन सेंस से पता कर सकते हो। देखो कीबोर्ड भैया की डालते हैं, डेटा डालते हैं, खत्म हो गया, ये इनपुट डिवाइस हो गया। माउस इनपुट डिवाइस हो गया। टच स्क्रीन में अगर यहां पर टच कर रहा हूं तो ये इनपुट दे रहा हूं मैं, तो इनपुट डिवाइस हो गया। वेब कैम, अगर वेब कैम में देख रहा हूं तो हमने पेरिफेरल डिवाइस के रूप में उसको यूज करा है तो इनपुट हो गया। बात करते हैं डिजिटल कैमरा, तो अभी इनको मैं आगे दिखा रहा हूं। डिजिटल कैमरा आपने देखा होगा तो फोटो हम लेते हैं तो उससे भैया वो इनपुट डिवाइस हो गया। लाइट पेन अभी मैं यूज कर रहा हूं, है ना, तो अलग तरह इनपुट डिवाइस हो गया। ट्रैक बॉल आपको पता होगा, जैसे आपने देखा होगा आ, बहुत सारी जगह है, मैं आपको ट्रैक बॉल को हम उसमें बोल सकते हैं, एक माउस जैसा ही रहता है, उस पर गोला रहता है जिससे आप यूज कर सकते हो, उसको तो बहुत आसान है। जॉय स्टिक गेम्स खेलते हुए आपने यूज किया होगा, जब आपने क्रेन्स देखी होगी बड़ी तो उनके पास ऐसे बड़े बड़े वो रहते हैं जिससे आप आगे पीछे करते हैं, तो जॉय स्टिक वो भी एक तरह की है। डिजिटाइजर टैबलेट, डिजिटाइजर टैबलेट जब मैं आपको पढ़ाता हूं तो जिस पर हम मैं लिखता हूं और जो आपको स्क्रीन पर दिखता है तो वो इनपुट डिवाइस ही तो है। कार्ड रीडर, कार्ड रीडर मतलब जो अपन कार्ड में डाल के रीड करते हैं चीजों को। ओएमआर, मार्कशीट, ओसीआर बिल्कुल देख रहे हैं जो वर्ड को क्या कर सकता है। आपने देखा होगा एक ऐसा पेन, एक ऐसा पेन जिसको हम कॉपी के सामने अगर ऐसे रखते हैं तो वो क्या कर लेता है, स्कैन कर देता है, तो वो हो जाता है। बारकोड रीडर सबको मालूम है, एमआईसीआर जो कैंसल चेक रहते हैं बैंक में यूज किया जाता है, माइक्रोफोन ये आप देख ही रहे हो। तो ये तो बहुत ही सिंपल से ऐसे एग्जाम्पल है ना जहां पर आपको किसी तरह का कोई कंफ्यूजन होने की जरूरत ही नहीं है कि कौन सा कौन सा इनपुट डिवाइस है और कौन सा इनपुट डिवाइस नहीं है। ये तो बहुत ही सिंपल से क्वेश्चन है। तो बेटा ये तो एक बहुत ही जरूरी पेज है आपके लिए, कौन सा इनपुट डिवाइस है कौन सा नहीं। तो यहां तक ये हो गया। उसके बाद अगर हम पेरिफेरल डिवाइस की बात कर ले तो दो चीज आपको देखने की जरूरत पड़ रही है प्रीलिम्स के हिसाब से। बात करते हैं कीबोर्ड। मैंने कीबोर्ड के लिए आपको बता ही चुका हूं, ये पहले भी पीडीएफ दे चुका हूं। तो ये तो एक चीज क्या हो गई, मेंस के लिए लिखने के लिए हो गई है, देखने की जरूरत नहीं है। ये भी बिल्कुल देखने की जरूरत नहीं है क्योंकि मेंस में फिर से बोल रहा हूं कि आपके पास पड़ा हुआ है, आप ऐसे ही पंद्रह दिन में नजर मार के खत्म कर सकते हो, प्रीलिम्स में दिक्कत आती है। ये वाला एक पॉइंट जो मैं बार-बार बोल चुका हूं कि कीबोर्ड का आविष्कार किसने किया है, तो क्रिस्टोफर शोल्स ने किया है। ये आपको बार-बार बोला है कि ये याद करना है, हो चुका है हमारा, है ना। बात करते हैं हम आगे। <clears throat> एक सामान्य कीबोर्ड में 104 कीज होती है, बता चुका हूं, पढ़ भी चुके हो, याद भी कर चुके हो, देखने की जरूरत नहीं है। ये तो मैंने आपके लिए मेंस के लिए ही बोल चुका हूं कि मेंस के लिए आपको याद करना है, पहले ही याद करवा चुका हूं, पहले ही दे चुका हूं। ये मेंस का क्वेश्चन है कि कौन से कितने तरह की की है उनको डिफाइन करो, ये हमारा हो चुका है। ये भी मैंने आपको बिल्कुल, ये मैं नहीं दिखा रहा हूं, ये मैंने एक ही साथ आपको दे दिया है ना, तो आप खुद भी पढ़ोगे तो ये चीजें आपको समझ में आ जाएगा। यहां पर मैंने आपके लिए डायग्राम भी लाके रख दिया है कि कौन सी कीज कैसी है, कहां पर है, देख सकते हो आप आसान। तो वहां तक तो हमारा कंप्लीट था। फंक्शन कीज में पूरी की पूरी शॉर्टकट कीज में आपको याद करवा चुका हूं, एफ वन से लेकर एफ ट्वेल्व। मैं बार बार बोलता हूं, रोज रिवीजन, रोज टारगेट मिल रहा है, वैसा करते जाना, मजे आ जाएगा आपको। प्रीलिम्स हो गया, मेंस बहुत आसान। चलिए ये देख लो भाई साहब, तो इनपुट डिवाइस हमारा जो भी था जैसा भी था कौन कौन से देख लिया है। अभी हम जरा उनको जो मेन मेन है उनको देख लेते हैं कि क्या है कैसा है। ये है देखो ओएमआर।
जब भी आप एग्जाम देते हो ना तो आपकी जो ओएमआर शीट रहती है तो उसको इस मशीन के अंदर यहां पर डाल दिया जाता है और फिर वो यहां से चेक होकर computer के द्वारा ये जो वायर दिख रहा है computer पर जुड़ा रहता है, जिससे आपका रोल नंबर, आपके नाम, आपके मार्क्स ये क्या है पता चल जाते हैं। तो ओएमआर से मैं बिल्कुल डेफिनेशन वेफिनेशन कुछ नहीं पढ़ेंगे क्योंकि ये आप ही कर सकते हो, है ना, इसीलिए बस मैं आपको एक ब्रीफ में बता रहा हूं। तो ओएमआर अपना क्या हो गया, एक इनपुट डिवाइस हो गया जो किसके लिए यूज होती है, ओएमआर शीट्स के लिए चेक करने के लिए यूज होती है। तो बिल्कुल सिंपल सी बात है। बात करते हैं माउस। देखो माउस में थोड़ी सी बात समझ लो, है ना, माउस में हल्की सी बातें हैं कुछ समझने जैसी, ठीक है। एक पॉइंटिंग डिवाइस है, जैसे मैं अगर इस इसको यूज करूंगा, है ना, तो मैं इसको यूज कर सकता हूं इस तरह से। देखो एक मिनट, है ना, कहां गया ये, मैं इसको एक पॉइंट के रूप में यूज कर रहा हूं। अगर आपको छोटा सा हल्का सा दिख रहा है तो ये एक हिसाब से मेरे लिए माउस है, है ना। आपको हल्का सा अगर कहीं भी पॉइंटर दिख रहा हो तो, नहीं भी दिख रहा हो तो कोई बात। तो देखो ये क्या है, एक ऑप्टिकल मार्क रीडर था, ये तो हो गया ना, अ, माउस, तो सॉरी ओएमआर। एक पॉइंटिंग डिवाइस है। पॉइंटिंग डिवाइस के बाद आपको यहां पर क्या देख सकते हो, देखो बटन रहती है यहां पर, देख लो ये बटन है एक, ये ड्रैगिंग, अ, क्लिक रहता है, कि ये क्लिक रहता है, कि ये क्लिक रहता है स्क्रॉल के लिए, है ना। सबसे ज्यादा यूज हम किसका करते हैं, तो सबसे ज्यादा यूज अगर हम देखें तो भैया एक राइट क्लिक हो जाता है, एक लेफ्ट क्लिक हो जाता है। हम ज्यादातर लेफ्ट क्लिक का यूज करते हैं, है ना। और ये स्पेशल काम के लिए यूज होता है, जैसे कंट्रोल प्लस सी वी की जगह हमको कॉपी पेस्ट करना है, तो ये तो बहुत सिंपल सी बात है, आपको सबको पता होगा, है ना। तो मुझे आपको बताने की जरूरत ही नहीं कि माउस क्या है, कितनी तरह की बटन्स होती है, कैसे इसका काम किया जाता है, जो चीजें सामने रहती है वो कर्सर होता है, है ना, सब कुछ पता है। लेकिन कुछ काम की बात सुन लो, माउस के कार्य क्या होते हैं। क्लिकिंग मालूम है आपको बिल्कुल अच्छे से, डबल क्लिकिंग मालूम है आपको बहुत अच्छे से, दाया क्लिकिंग मतलब दाएं से दाल मतलब राइट क्लिक, तो राइट क्लिकिंग। ड्रैगिंग, ड्रैगिंग का मतलब समझते हो ना, किसी एक चीज को माउस के द्वारा पकड़ के, है ना, माउस के द्वारा किसी एक चीज को पकड़ के दूसरी तरफ डालना, उसको ड्रैगिंग बोला जाता है। इस बात को समझ लो, किस किस को नहीं पता है ड्रैगिंग, स्क्रॉलिंग और इनका मतलब तो मैं बता दूं क्योंकि ये इंपॉर्टेंट चीज है, इसी में से क्वेश्चन आते हैं। जल्दी बता दो ड्रैगिंग किसको नहीं पता है, ड्रैगिंग क्या होता है। ड्रैग एंड ड्रॉप, बहुत बढ़िया। तो देखो ड्रैग एंड ड्रॉप तो मैं आपको सिंपल सा फंडा है, एक मिनट, पता है ना, सबको पता है? चलो नहीं पता है तो मैं बता देता हूं। देखो मान लो कि ये चीज मैंने उठाई यहां से, इसको पकड़ के अभी यहां पर नहीं होगा ये, देखो ये चीज है, एक मिनट, यहां पर ये चीज है, मैंने इसको क्या कर लिया, ड्रैग कर दिया। अब मुझे इसको लेके जाना है ये नीचे, तो ये जाने कहां चले गया, ठीक है। तो इसको पकड़ के मैं कहीं भी ऊपर नीचे वाले जगह पर कर सकता हूं। तो ड्रैग किया और पकड़कर दूसरी जगह डाल दिया, तो ये होता है ड्रैग एंड ड्रॉप। तो ये सिंपल सा फंडा है। बात करते हैं आगे हम, ठीक। और स्क्रॉलिंग का मतलब क्या है कि पहले पेज से नीचे पेज तक आना, दूसरे पेज से ऊपर जाना, उसको हम क्या बोलते हैं भाई साहब, स्क्रॉलिंग बोलते हैं। माउस होते हैं, जरा देख लो, तीन प्रकार के। कितने प्रकार के? तीन प्रकार के। माउस आ सकता है ये प्रीलिम्स मेंस के हिसाब से, है ना। और प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है कि मैकेनिकल कैसा होता है, प्रकाशी कैसा होता है। तो जब आपके पास पीडीएफ रहेगी, बहुत सिंपल है, खुद कर सकते हो ना, इतनी कठिन वाली चीज इसमें है नहीं। बट फिर से वही बात है कि हम इसको देखेंगे तो जरूर, है ना। तो देखो एक होता है मैकेनिकल, एक होता है ऑप्टिकल और एक होता है कार्डलेस, जिसको हम क्या बोलते हैं, वायरलेस बोलते हैं। जैसे मैं इसकी बात कर रहा हूं तो ये एक किस तरह का माउस हो गया है, ये एक वायरलेस माउस हो गया है। यहां पर ये सबसे आखिरी वाला वायरलेस माउस है। अब वायरलेस माउस है मतलब कि भाई साहब इसके साथ एक छोटा सा एक कार्ड आता है, उसको आप लगाओ और ये चलने लग जाएगा, कहीं से भी चला लो। तो ये क्या हो गया, वायरलेस हो गया। ये भी क्या है, ये भी वायरलेस है, ठीक। और ऑप्टिकल मैकेनिकल तो ज्यादातर यूज करते ही हैं। अब देखो मैकेनिकल माउस, अभी माउस को देख लो आप, यहां पर एक नीचे डंडा, एक बॉल रहती है जिसको हम क्या बोलते हैं, ये रबड़ की गेंद इस तरह से काम करती है, इसको हम मैकेनिकल माउस बोलते हैं। जैसे मैं ये बताऊं आपको, इसके नीचे अगर आप देखोगे, है ना, देख लो अच्छे से, इसके नीचे क्या है, किसी तरह की बॉल नहीं दिख रही है आपको, है ना। अब अगर बॉल नीचे नहीं दिख रही है तो ये कौन सा माउस हो गया, ये हो जाएगा भाई साहब ऑप्टिकल माउस। मतलब जिसके नीचे रबड़ की गेंद है, ये पहले चलते थे, ये मैकेनिकल माउस हो गया है। बात करते हैं हम प्रकाशी माउस की। अब मैं इसी माउस की बात करता हूं तो देखो यहां पर छोटी सी लाइट है, जब मैं यूज करूंगा तो ये लाइट क्या हो जाएगी, जल जाएगी। मतलब ये किस तरह का माउस हो गया है, ऑप्टिकल माउस हो गया है। तो नॉन मैकेनिकल माउस है भाई साहब, इसमें प्रकाश की एक किरण जिसके नीचे सतह जो होती है उस तरह से ये काम करता है। तो मैकेनिकल, प्रकाशी और तार रहित वायरलेस जो आजकल यूज होते हैं, जैसे ये मैंने बताया मेरे पास है, और ये छोटी सी चीज को आप लगाओगे तो ये काम हो जाएगा। इस तरह से माउस का आप यूज कर सकते हो, है ना। एक होमवर्क लिख लो यहीं पर फटाक से, जल्दी से कि माउस का आविष्कार किसने किया, क्योंकि ये पीडीएफ में मैं नहीं डाल पाया हूं, है ना। माउस का आविष्कार किसने किया है, ये आपका आज होमवर्क है, फटाफट लिख लो। जो टारगेट मैंने दिया है ना, उस टारगेट में कि माउस का आविष्कार किसने किया है, ये आपको चेक करना है और खुद से याद कर लेना है, ठीक है। हालांकि एमसीक्यूज में अपन इसको कर ही लेंगे, ठीक। अब बात करते हैं स्कैनर की। किसको स्कैनर और प्रिंटर में कंफ्यूजन होता है, बता दो फटाफट। डगलस एंजलबर्ट, बहुत बढ़िया, वेरी गुड, एक नंबर, ठीक है भाई साहब, बहुत शानदार, ठीक। अभी भी लाइक 50 ही है, लाइक कर दो भाई साहब, 75 बच्चे क्लास में हैं। तो स्कैनर और प्रिंटर में किसी को कोई कंफ्यूजन होता है क्या? रितिका जी को होता है, पूजा जी को होता है, आशीष जी को होता है। देखो मेरी बात सुनो, मान लो मेरे पास ये पेज है जिस पर मैं पढ़ा रहा हूं, ये तो एक हिसाब से पेज ही है, है ना। ये जो चीज दिख रही है आपको, ये पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन जो दिख रहा है, ये तो पेज ही है। अब ये किसमें है? ये computer में है। Computer में है मतलब दो चीज समझो कि एक होती है सॉफ्ट कॉपी और एक होती है हार्ड कॉपी। अब हार्ड कॉपी और सॉफ्ट कॉपी का मतलब क्या है? ऐसी चीजें जो computer में सेव है, पेन ड्राइव में सेव है, जो हमारे पास फिजिकली नहीं है, वो सॉफ्ट कॉपी हो गई। इसी का मैं प्रिंट आउट निकाल लूंगा तो ये मेरे पास क्या बन जाएगी? हार्ड कॉपी। जैसे ये क्या है? ये हार्ड कॉपी है, ठीक। तो ये सॉफ्ट कॉपी हार्ड कॉपी में अंतर होता है। जब हम जब हमको किसी computer में कोई पेज है और उसको हमको बाहर लेना है, तो बाहर लेना है तो भाई साहब क्या मिलेगा हमको? आउटपुट मिलेगा। उसके लिए हमको आउटपुट डिवाइस का यूज करना पड़ेगा और वो आउटपुट डिवाइस हो जाएगा प्रिंटर। अब इसी पेज को जो हमारे पास सॉफ्ट कॉपी हार्ड कॉपी है, इसी को मुझे यूज करना है computer के अंदर, तो हम इनपुट करेंगे तो हमको एक इनपुट डिवाइस की जरूरत पड़ेगी और वो होता है स्कैनर। तो स्कैनर का काम ही ये है, सिंपल सी बात है। तो स्कैनर में ज्यादा बताने की जरूरत है ही नहीं। बात करते हैं आगे, टच स्क्रीन। बिल्कुल बोलने की देखने की जरूरत ही नहीं है, एक थोरोली इसको देख लो। टच स्क्रीन क्या होता है, जैसे मैं यहां पर ये यूज कर रहा हूं, ये क्या हो गया है, ये टच स्क्रीन हो गया है भाई साहब, है ना। क्या हो रहा है, ये टच स्क्रीन है। तो आजकल के जमाने में टच स्क्रीन का ही यूज किया जाता है, तो ये बिल्कुल देखने की जरूरत नहीं। बात करते हैं वेब कैमरा की, तो वेब कैमरा से हम क्या कर सकते हैं भाई साहब, किसी व्यक्ति से जुड़ सकते हैं जो मोबाइल इस, अ, मोबाइल प्लेस पर है, हमारे से दूर प्लेस पर है, जो हमको मीटिंग्स करनी है, क्लासेस लेनी है, सब कुछ वेब कैमरा से यूज होता है। जो मैं आपकी क्लासेस ले रहा हूं ये भी वेब कैमरा से और सभी तरह से यूज हो रही है। तो ये भी एक बहुत ही सिंपल, मतलब आपको ये क्या लग रहा है कि छोटी-छोटी सी चीज है जहां पर मुझे ये प्रीलिम्स के लिए नहीं देखना है, ये प्रीलिम्स के लिए नहीं देखना है, वो प्रीलिम्स के लिए, वो मेंस के लिए नहीं देखना है। यहां पर अब इसमें क्वेश्चन कैसा आएगा, वेब कैमरा इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है, ठीक है, टच स्क्रीन इनपुट डिवाइस है या आउटपुट डिवाइस है, ऐसे क्वेश्चन आ जाएंगे। चलिए बात करते हैं डिजिटल कैमरा। अब डिजिटल कैमरा तो सबके सब यूज करते होंगे आज के जमाने में, बहुत सारे लोग जो है प्रोफेशनल वो यूज करते हैं डिजिटल कैमरा। अब डिजिटल कैमरा से भी हम क्या करते हैं, किसी चीज को क्या करते हैं, कैप्चर कर रहे हैं, तो वो इनपुट डिवाइस है, है ना, क्या कर रहे हैं, कैप्चर कर रहे हैं, तो ये भी आप बना सकते हो। बात करते हैं लाइट पेन, तो देख सकते हो आप, ये आपको सामने ही दिख रहा होगा, है ना, तो इसका यूज कर सकते हैं लाइट पेन से। अब लाइट पेन मतलब जिसका उपयोग ग्राफिकल वर्क को परफॉर्म करने के लिए किया जाता है, तो ये मतलब छोटी छोटी सी चीज है। इसमें भी क्वेश्चन क्या आएगा, कौन सा डिवाइस है, इनपुट या आउटपुट। आउटपुट। बात करते हैं ट्रैक बॉल। अब ये आपको दिख रहा है एक पॉइंटिंग डिवाइस, जब माउस के नीचे जो बॉल है उसी तरह से इसको क्या है, एक अलग से ही ये ट्रैक बॉल आ जाती है जिसका हम प्रयोग कर सकते हैं इसको स्क्रॉलिंग के लिए, और इधर अलग अलग चार चार पांच पांच बटन भी दे के रखी है जिसका आप यूज कर सकते हो, ठीक है। Computer स्क्रीन पर कर्सर को अलग अलग डायरेक्शन में मूव करने के लिए किया जाता है, मतलब एक हिसाब से वो क्या है, माउस है। बात समझ में आ रही है। जॉय स्टिक आपने देखा होगा, तो जॉय स्टिक गेम्स को खेलने में सबसे ज्यादा प्रयोग की जाती है, है ना, सबसे ज्यादा प्रयोग हो रहा है, ठीक है। फिर आपने क्रेन्स में देखा होगा, बहुत सारी जगह जॉय स्टिक का काम आपने देखा होगा, इसीलिए फोटो से आपको बहुत अच्छे से दिख रहा है, है ना। जब अपनी तरफ से इस चीज को पढ़ोगे तो जब पढ़ने के बाद आप खुद देखोगे तो आपको यही लगेगा कि ये मेंस के लिए इंपॉर्टेंट है और मैं खुद ऐसे ही शांति से आराम से ही कर लेंगे। यहां पर भी क्वेश्चन प्री के लिए क्या बनेगा कि भैया कौन सा इनपुट डिवाइस है। बात करते हैं डिजिटाइजर टैबलेट। अब ये डिजिटाइजर टैबलेट कैसा होता है तो मैं आपको बता देता हूं। ये इस तरह का डिजिटाइजर टैबलेट होता है जिसका अपन क्या कर सकते हैं, प्रयोग कर सकते हैं लिखने के लिए और देखने के लिए। इस पर अगर मैं जो भी लिखूंगा तो वो स्क्रीन पर आपको कहां पर दिखेगा, वो स्क्रीन पर आपको मैं जो भी लिखता हूं आपको दिखता ही है, तो वो हो जाता है भाई साहब डिजिटाइजर टैबलेट, कोई दिक्कत ही नहीं। सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे बेहतरीन चीज होती है ओसीआर, बहुत शानदार चीज है। यहां पर दो क्वेश्चन बनते हैं कि ओसीआर का फुल फॉर्म क्या है, तो ओसीआर के दो फुल फॉर्म होते हैं, ओ, एक होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रीडर और एक होता है ऑप्टिकल कैरेक्टर रिकॉग्निशन। अब ये जो चीज है ये तो आप बार-बार देखोगे, आप अपने तरफ से याद हो जाएगा, ठीक। इसका प्रयोग क्या है कि अगर कोई पेज है और उस पेज में मुझे इस चीज को क्या करना है, उसमें कार्ड रीडर भी लगा रहता है, अगर मैं उस पेज में ऐसे लाइन करते जाऊंगा तो वो चीज क्या है, स्कैन होती जाएगी और उस स्कैन को करके मैं फिर क्या कर सकता हूं, अलग कर सकता हूं। अच्छा है, बहुत बढ़िया चीज होती है ये, बस शायद थोड़ा सा महंगा आता है, चार पांच छह हजार रुपए का आता है, लेकिन है बहुत ही बेहतरीन चीज, ठीक। इसके लिए ना स्कैनर की जरूरत हो रही है, ठीक। तो ऐसे अपन कर सकते हैं ओसीआर का प्रयोग। आपको खुद पता चल रहा होगा कि यहां पर टेक्स्ट को ये रीड करेगा इनपुट निकाल के हम उसका आउटपुट ले सकते हैं, मस्त तरीके से काम हो जाएगा। चलिए बात कर, अब यहां पर फायदा क्या है, यहां पर जिस लाइन की जरूरत है उसको क्या कर लो, स्कैन कर लो, काम खत्म। ठीक है भाई साहब, बात करते हैं हम आगे पॉइंट पर, नेक्स्ट पॉइंट पर। <clears throat> एक मिनट, चल बात करते हैं बारकोड रीडर, बीसीआर। तो बीसीआर क्या है भैया, बारकोड रीडर है ये। अब इसका प्रयोग मैं, मुझे नहीं लगता है कि बताने की जरूरत है, अलग-अलग शॉपिंग मॉल्स में गए होंगे, कहीं भी गए होंगे, आपके किताबों के पीछे ही बारकोड स्कैनर रहता है। जैसे मैं आपको बताऊं, ये रहा है ना, तो बारकोड स्कैनर रहता है। इसका जब भी आप इस डिवाइस से यूज करोगे तो इस डिवाइस से यूज करने पर क्या है, वो स्कैन कर देगा कि कौन सी किताब है, इसका ब-, कोड क्या है, कितने रुपए की है, कहां से ली, कैसे ली, क्या है। ऐसा नहीं कि ये ऐसे इस रोड से गया था, फिर उसने पूछा भैया लक्ष्मीकांत है, फिर उन्होंने बोला है, कितने की है, 200 रुपए की, ठीक है दे दो। ये नहीं बताएगा, ये नहीं बताएगा, ये, ये बताएगा कि उसका ब-, ये जो, अ, है, ये, ये क-, अपना इसका प्राइस क्या है, ठीक है, अपने अपने बुक के कुछ लेबल्स रहते हैं, वो बताएगा ये। क्लियर बात? तो ये बात को समझ लेना। तो बारकोड रीडर देखने की जरूरत नहीं, प्रोडक्ट नेम बता, प्रोडक्ट नेम बता देगा, प्राइस बता देगा, प्रोडक्ट का कॉस्ट बता देगा, बैच नंबर बता देगा, कंपनी का नाम बता देगा। ठीक, चलिए बात करते हैं एमआईसीआर। एमआईसीआर क्या है? मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन। यहां पर 3 से 4 चीजें जो है इंपॉर्टेंट है। क्या काम आता है मैग्नेटिक इंक कैरेक्टर रिकॉग्निशन? तो भाई साहब यहां पर देख सकते हो ये बैंकों में यूज होता है, इस तरह का रहता है। कैंसल चेक को स्कैन करने के लिए इसका यूज किया जाता है। तो पहले तो ये पूछ लिया जाएगा कि इसका यूज क्या होता है, कहां होता है और इसका फुल फॉर्म क्या है। ये 2-3 चीजें एमआईसीआर में से निकलकर आती है कि ये इसका प्रयोग कहां पर किया जाता है। क्लियर है बात? तो बहुत सिंपल तरीके से इनपुट डिवाइस और आउटपुट डिवाइस अपने को समझ में आ रही है। अब मैं आपका 2 मिनट और लूंगा ताकि बता दूं कि कैसे क्या चीजों को करना है ना। जरा एक छो-, आ, सिंपल पेज ले लेते हैं जहां पर जगह हो। यहां पर जगह है तो यहां पर देख लेते हैं अपन। देखो क्या करना है इनपुट डिवाइस में, एक मिनट यार, है ना, क्या करना है इनपुट डिवाइस में। तो इनपुट डिवाइस में आप सबसे पहले तो देख लेना इनपुट डिवाइस है कौन कौन से, है ना, इनपुट डिवाइस है कौन कौन से जो सबसे पहले पेज पर है। फिर उसके बाद जो छोटे छोटे से पॉइंट दिख रहे हैं ना, जैसे ये शॉर्टकट कीज हो गई, किसने इन्वेंट किया, किसने डिस्कवर किया, ये छोटे छोटे से पॉइंट्स देखना है, शॉर्टकट कीज और ये सभी।
क्लियर है बात? इस तरह से इनपुट डिवाइस का काम आएगा। बाकी जो भी आपको थियोरेटिकल चीज दिख रही है ना, इसको बस अपने पास रख लो, मेंस के टाइम पर एक दो दिन पहले पढ़ेंगे। अभी मैंने चीजें बता दी है तो दिमाग में रहती है क्योंकि हमने वर्चुअली इसको देखा है। बात समझ में आई? इसी तरह से कल आउटपुट डिवाइस को हम देख लेते हैं, जैसे प्रिंटर हो गया, प्लोटर हो गया। प्रिंटर पर एक क्लास मुझे अलग से ही पूरी लेनी पड़ेगी क्योंकि काम की चीज है वो और इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आते हैं, है ना। तो वो देखने के बाद फिर हम तीन से चार, अ, दिन क्वेश्चंस लेते हैं इन सभी के। क्लियर बात? चलिए भैया लाइक कर देना, शेयर कर देना, सब्सक्राइब कर देना। सीजीपीएससी की आज हिस्ट्री की फ्री क्लास है, कोई भी पढ़ना चाहता है हिस्ट्री, जो जिनका बचा है एंशिएंट हिस्ट्री वो आ सकता है। रात में दस बजे मध्य प्रदेश खेल चालू करेंगे, सात बजे से साढ़े आठ बजे ज्योग्राफी। जय हिंद, जय Bharat, thank you so much.